प्रोजाना ताजा खबरे पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को दबाईए इस घंटी के बटन को पाएं लेटस खबरे सबसे पहले पार्टी पर अंधादुन्द फाइरिंग की हमले में सियार पेप के असिस्टेंस अब इंस्पेक्टर मिश्रीलाल मीना अरतालीस वह कॉनस्टेबल 26 शहीद हो गए शहीद मिश्रीलाल मीना राजस्थान के टोंक जीले के राजमहल के रहने वाले थे जबकी कॉनस्टेबल संदीब सिंगलवर के बानासोर इलाके की धानी गुर्जरावाली के निवासी थे इस हमले में एक जवान वए एक काम नागरिक भी घायल हुआ है आतंकी हमले के बाद भाग निकले उनकी तलाश में सेना का सर्च अभियान जारी है लश्कर प्रवक्ता ने इमेल जारी कर इस हमले की जिम्मेदारी ली है जबकी खराब मौसम के चलते जैपुर से शहीद मुकुट बिहारी मीना का पाठिव शरीर शुकरवार शाम जालावार नहीं पहुंच सका राजस्थान के तीन वीर सपूतों के शहीद होने पर शौकी लहर है टूंक निवासी थे मिश्रीलाल बानासूर के थे संदीप मिश्रीलाल के परिवार में पीछे पतनी एक, बेटा और दो बेटिया है वे आठ फरवरी 2018 को ही दोनों बेटियों की शादी करके ड्यूटी पर गए थे उधर संदीप सिंग 2011 में CRPAP में कॉन स्टेबल पद पर भरती हुए थे उन्होंने कहा कि खत्म होने पर वापस घर आएंगे संदीप के परिवार में पत्मी मनीशा, दो बच्चे आशीश्व अक्षत है दोनों शहीदों का अंतिमसंस कार संभवतया शनिवार को किया जाएगा मार्च में ही छुट्टी पूरी कर ड्यूटी पर गए थे मिश्रीलाल राजमहल, टोन्क पहला गाम आतंकी हमले में राजमहल के सपूत CRPAP के सेक्षन कमांडर मिश्रीलाल मीना के शहीद होने की खवर मिलने के बाद उनके घर शौकी लहर चा गई है उनका अंतिमसंस कार सैनिक समान के साथ संभवतया शनिवार शाम तक इनके पैत्रिक गाव में किया जाएगा परिजनों के मताबिक आखरी बार में श्रीलाल की बात गुरुवार को मुबाइल पर उनके भाई हनसराज से बात हुई थी शुक्रवार को CRP AP में इसाई के पदपर कारिरत सेंक्षन कमांडर आठ से दस जवानों को साथ श्रीनगर क्षेत्र के अच्छा बल अनंतनाग में पहल गाम रोड पर गश्ट कर रहे थे इस दोरान इनके दल पर आतंके उने हमला कर दिया हमले में मिश्री लाल मीना के दो गोलियां लगी एक गोली गर्दन पर वद दूसरी गोली सीने पर लगी पूरी होते ही घर लोटने वाले थे संदीप बांसूर अलवर को दोपहर तक उनके पैत्रिक गाव में पहुँचेगा हाजीपूर सरपंच सुनीता सुरीला ने बताया शुकरवार दोपहर डेढ़ बजे जम्मू कंट्रोल रूम से फोन पर सूचना मिली थी कि धानी गुर जरावाली तन हाजीपूर निवासी संदीप अमरनाथ यात्रा में एक पोस्ट पर डेउटी के दोरान सुबह ग्यारा बजे गोली लगने से वे शहीद हो गया शहीद संदीप 2011 में सी आर पी एफ में कॉन स्टेबल के पद पर भरती हुए थे दो माह पहले गाव में चुट्टी काटकार वापस ड्यूटी पर चले गए और यह कहकर गए थे कि अमरनाथ यात्रा समाप्थ होते ही मैं जल्दी वापस घर आऊंगा शहीद के परिवार में पिदा बनवारी लाल यादव खेती बाड़ी का कारे करते हैं माता कृष्णा देवी ग्रिहनी है दो भाईयों में संधीब बड़ा है इधर मौसम खराब होने से हवाई पटी तक नहीं पहुँची शहीद की पार्थिव देह जायकूर जालावार शहीद मुकुट बिहारी मीना का पार्थिव शरीर शुकरवार शाम जालावार नहीं प दूरी पर मौसम खराब होने के चलते हेलिकॉप्टर आगे नहीं बढ़ सका इसके चलते वापस जायकूर रवाना होना पढ़ार